एवरीवन कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे और मैं भी अच्छी हूँ। अभी हो गया है मॉर्निंग का टाइम और अभी जाना है मार्केट, घर का सामान लेके आऊँगी, साहिन कर रही काम, कपड़े वगैरह धुल रही है तो आ, क्योंकि ज़्यादा काम तो है नहीं। और अभी क्या क्या ली हूँ मत और अभी यहाँ पे आया था बेचने वाला तो ये लिए हैं देखो, ये हंड्रेड रुपीज़ का मिला है, बड़ा है और अच्छा था, साहिन को चाहिए था बड़ा चाय बनाने वाला तो वो। और जो भी रूटीन होगा शेयर करेंगे। आई होप आप लोगों को ब्लॉग अच्छा लगे।
तो फ्रेंड यहाँ पे आ गई हूँ मैं मार्केट और ले रही हूँ कुछ रूम के लिए सामान, क्योंकि अभी है ना ये दुकान में मैं पहले भी आ चुकी हूँ। तो और यहाँ पे बहुत कुछ मतलब सस्ता मिल जाता है और सही रेट में मिलता है इस वजह से। तो यहाँ से लूँगी सामान, फिर जाऊँगी मैं पतंजलि स्टोर, क्योंकि वहाँ से भी कुछ सामान लेना है मुझे अपने लिए और मतलब फेस के लिए साबुन वगैरह। तो यहाँ पे मैं देख रही थी अंजीर, तो ये बहुत महँगी थी, इसका रेट है ना ज़्यादा था यहाँ पे, जो मार्केट में मिलती है उसके हिसाब से यहाँ का ये जो रेट था वो महँगा था, तो फिर मैंने नहीं लिया। फिर आए यहाँ पे और था साबुन तेल वगैरह, तो यहाँ पे चेक कर रही थी क्या कैसा रेट है, क्योंकि अभी आप लोगों को पता है कि तेल का रेट बढ़ गया है, मतलब चार पाँच रुपये समथिंग ऐसे, क्योंकि आ, मतलब इतना तो नहीं बढ़ा मगर बढ़ गया है। तो यहाँ पे मैं अपने हेयर के लिए भी कुछ देख रही थी। फिर यहाँ से लेने के बाद मैं जाऊँगी कोई और दुकान में, वहाँ पे भी आप लोगों को दिखाऊँगी कि मुझे क्या लेना है। तो ये देख लो जहाँ मैं रह रही हूँ वहाँ की छोटी सी पतंजलि स्टोर है, होगी यहाँ बड़ी, मगर जहाँ पे हम रह रहे हैं वहाँ के पास की ये छोटी सी स्टोर है। तो बिस्किट वगैरह मैं ली हूँ दो तीन पैकेट, बिना मतलब शुगर वाली और बिना मैदे वाली, आटे वाली ये जो रखी है ना ये आटे की है, शुगर फ्री। तो यही मैं आप लोगों को दिखा रही थी कि आप लोग भी देख लो। और बिलिंग वगैरह करेंगे फिर हम निकल जाएंगे दूसरी दुकान में, क्योंकि वहाँ पे भी मुझे सामान लेना है। तो इस स्टोर में ना ये छोटा सा है ना लड़का ही रहता है। फिर आ गई हूँ मैं यहाँ पे बर्तन की दुकान में। तो बर्तन का मुझे स्टैंड लेना था, जो जाली होती है ना बर्तन की, वो तो यहाँ पे बहुत कॉस्टली थी। मतलब ये जो आप देख रहे हो छोटी सी जाली, यही इतनी महंगी थी कि लेने का मन ही नहीं कर रहा था, सोलह सौ सत्रह सौ। तो फिर मैं नहीं ली, क्योंकि जितना रेट है ना उस हिसाब से ना इसका मतलब मटेरियल था और ना ही इसकी मजबूती थी। तो फिर हम लोग चले गए घर और फिर मुझे बनाना है खाना। तो यहाँ पे आ गई हूँ मैं घर, तो जल्दी जल्दी से कट कर लूँगी पालक, क्योंकि अभी पालक लेके आई हूँ तो पालक कट कर लूँगी। बनाना है मुझे सब्जी। सब्जी वगैरह बनाने के बाद मैं जाऊँगी दूसरे वाले घर। तो।
हो सकेगा वहाँ की थोड़ी बहुत क्लिप आप लोगों को दिखाऊँ। और यहाँ पे साहिन से बातें कर रही थी, कुछ मज़ाक चल रहा था हम दोनों के में, क्योंकि अभी वहाँ घर जाना है तो वहाँ की साफ़ सफ़ाई करना है तो इसलिए उसे बात कर रही थी और काम किए जा रही थी। हाँ और एक चीज़ और कि इमरजेंसी में हमने ये रूम छोड़ दिया, बहुत प्रॉब्लम थी, हद से ज़्यादा इस घर में प्रॉब्लम थी। वॉशरूम गंदी रहना और टॉयलेट गंदी रहना मतलब हर जगह गंदगी। अब एक साथ पाँच छः लोग किराएदार जा रहे हैं तो हम हम तो साफ़ नहीं कर सकते ना, इस वजह से फिर हमें छोड़ना पड़ा। और मॉर्निंग में इन्हें जाना पड़ता था ना ड्यूटी तो वहाँ पे कोई ना कोई रहे तो इन्हें दिक्कत होती थी तो फिर हम लोगों ने ये घर छोड़ दिया है। आगे ब्लॉग में आप लोगों को पता चल जाएगा कि क्या कारण है। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है प्लीज़ ब्लॉग को पूरा देखना हो सके तो, क्योंकि कुछ लोग थोड़ा सा देखते हैं और चले जाते हैं और कुछ गलती मेरी भी है। मैं बहुत दिन से ब्लॉगिंग नहीं कर रही, समथिंग वन मंथ से, क्योंकि घर में शादी थी और शिफ्टिंग वगैरह सब कुछ में टाइम चला गया और ब्लॉगिंग करने का मन नहीं हो रहा था ना, इस कारण से। तो यहाँ पे पालक कट कर लूँगी और शायद ये भी बैठे थे, मुझे ध्यान नहीं है। ये ब्लॉग थोड़ा पुराना हो गया है मेरा और अभी जब हम वहाँ जाएँगे ना तो वहाँ पे भी आप लोगों को दिखाऊँगी बाहर से थोड़ा कि घर क्या कैसा है, क्योंकि आप लोग सोचोगे कि ये घर छोड़ के हम लोग उस घर में क्यों गए, ये घर ज़्यादा अच्छा है वो नहीं है, तो वो बाहर से आप लोगों को ऐसे दिखेगा, मैं पहले बता दूँ। और अंदर से वो घर अच्छा लगता है। और यहाँ पे पता है हर चीज़ की मुझे प्रॉब्लम हो रही थी, क्योंकि बाजू में लड़के लोग रह रहे थे, जेंट्स लोग रह रहे थे और इससे पहले जो हम लोगों ने घर लिया था वो इनकी ऑफिस से दूर था और ये वाला घर में गंदगी बहुत है। इमरजेंसी में हमें ये घर लेना पड़ा, क्योंकि जो इसके बाद हमें घर लेना है वहाँ पे थोड़ा काम है करवाने के लिए, तो हम लोगों ने सोचा था ये वाला घर ले लें और ये पास पड़ेगा उस घर से, तो यहाँ पे रह के वहाँ की साफ़ सफाई कर लेंगे, फिर बाद में वहाँ पे शिफ्ट हो जाएँगे। तो यहाँ पे मैं बात कर रही हूँ तो पूछ रहे थे वीडियो बना रही हूँ कि नहीं, मैंने बता रही थी कि हाँ बना रही हूँ, क्योंकि ये डांटते हैं कि ब्लॉगिंग करो ब्लॉगिंग करो, मेरा मन नहीं होता ब्लॉगिंग करने का, पता नहीं क्यों आलस ही आती है कि यहाँ कैमरा रखो वहाँ रखो। तो वही ये मेरे से पूछ रहे थे। और घर में है मेरे देवर और साहिन और ये हम तीनों चारों लोग हैं, क्योंकि वहाँ की साफ़ सफाई और कुछ कारण के है इस वजह से सबको ही है। और साहिन की यहाँ तो जॉब लग गई है तो मॉर्निंग में नौ बजे चली जाती है और रात में आती है साढ़े सात आठ बजे। तो यहाँ पे पालक आप सोच रहे हो धीरे धीरे काम, तो कुछ का ज़रूरी बात थी ना तो वही मैं इनसे करती जा रही थी और अपना काम भी करती जा रही थी, क्योंकि दोनों ज़रूरी है इस वजह से। और आप लोगों से बोलना चाहती हूँ प्लीज़ मेरा सपोर्ट कीजिए, मुझे आगे बढ़ाइए। मेरे मतलब जब मैं वीडियो अपलोड करती हूँ ना व्यू नहीं आते हैं, इस वजह से मेरा कुछ भी बनने का मन नहीं होता कि मतलब वीडियो डालूँ या नहीं डालूँ। हाँ मेरे सब्सक्राइबर अच्छे हैं, सब कुछ अच्छा चल रहा है, मगर व्यू नहीं आते ना तो इस वजह से मन नहीं करता मेरा ब्लॉगिंग करने का। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है प्लीज़ सपोर्ट करें और जो भी कमी हो मेरे वीडियो में तो प्लीज़ मुझे बताएँ, मैं सुधारने की कोशिश करूँगी और हो सकेगा तो आप लोगों के साथ अपनी लाइफ स्टाइल आगे भी शेयर करूँगी। तो ये आ गए हम लोग दूसरे वाले घर। आज है संडे का दिन और ये जो आप देख रहे हो ना छप्पर छप्पर पूरी सही है, मगर यहाँ पे थोड़ा बहुत टीन डालना है। तो यहाँ पे मेरे देवर लोग सब कोई हैं और छप्पर वगैरह डालने के बाद सब बैठे हैं नीचे और और यहाँ पे बैठी है मेरी नंद, मेरी मतलब खाला सास और जो हिंदू उनको बता दूँ, मेरी मौसी सास की बेटी। तो ये लेके आई थी चाय इनके लिए और देवर के लिए। तो यहाँ पे पूरी छप्पर वगैरह डलने के बाद यहाँ पे कर रहे थे ये जो मिट्टी से उखड़ा वगैरह था तो इसकी हो रही थी छपाई क्योंकि ये भी ज़रूरी था। तो यहाँ पे साहिन और मेरी नंद की लड़की सफ़ाई कर रही है और ये ब्लर करने का रीज़न है कि मैं बिना परमिशन के ना किसी को नहीं दिखाना चाहती कि किसी को बाद में बुरा लगे और यहाँ पे ज़्यादा किसी को पता नहीं है कि मैं वीडियो बनाती हूँ, सिर्फ मेरे जो मेरा ख़ास ससुराल है वहाँ और मेरे वहाँ घर में पता है। इस वजह से तो यहाँ पे मैं आप लोगों को ऊपर का व्यू दिखा रही हूँ। यहाँ पे लग गई है येलो कलर की पन्नी जो मम्मी मुझे घर से भेजी थी तो वो पूरी पन्नी लग गई है और ये है अलमारी और साहिन कर रही है पुताई, ऐसा कुछ समथिंग कर रही थी, साफ़ सफ़ाई कर रही थी कि पुताई हाँ पुताई कर रही थी। और मैं आप लोगों को एक सामने वाला कमरा दिखाती हूँ, ये छोटा सा है, ज़्यादा बड़ा नहीं है। तो यहाँ पे भी कुछ ऐसा है। I hope आप लोगों को ब्लॉग छोटा सा अच्छा लगा हो। अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में।